bihar की एक औरत ने अपने ही husband का कत्ल कर दिया और उसके पीछे कारण क्या था कि उसके husband ने उससे reel बनाने से मना करा। केवल एक reel के चलते उसने अपने husband का ही कत्ल कर दिया। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Aditya Mishra और आज हम लोग बात करेंगे bihar के बेगूसराय के एक ऐसे case के बारे में जहां बीवी ने अपने ही husband का कत्ल करा reels के चक्कर में। जैसे कि आप सबको पता होगा कि आजकल के समय में reels और टिकटॉक क्रिएशन का ही दौर चल रहा है। लोग कंटेंट क्रिएशन पर बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं और ऐसे reels वगैरह अपलोड करना पसंद करते हैं जिसमें वो लिपसिंग या डांस वगैरह करते हैं। तो ऐसा ही कुछ शौक रानी कुमारी का भी था, मगर वो शौक उसके कब सर चढ़ गया और उसके सर में खून सवार हो गया अपने husband को ही लेकर। चलिए जानते हैं इस वीडियो में। सात साल पहले महेश्वर कुमार राय, जो कि महज पच्चीस साल का लड़का होता है, उसकी शादी रानी कुमारी से हो जाती है और शादी को सात साल बीत जाते हैं। और जो महेश्वर था वो कोलकाता में एज अ लेबरर काम किया करता था। आपको पता होगा कि लेबर्स की ज़िंदगी काफ़ी डिफ़िकल्ट होती है, काम ज़्यादा होता है और पगार कम मिलती है। तो वहीं कोलकाता में काम किया करता था और उसका एक भाई भी था जिसका नाम था रुदल। तो बीच बीच में इन सात सालों के गैप में जो महेश्वर था वो घर अपने बेगूसराय bihar आया करता था अपने घर वालों से, अपनी wife से मिलने के लिए। तो वो अभी भी अपने घर आया हुआ था और वो घर आकर देखता है कि जो उसकी बीवी है रानी कुमारी, वो इंस्टाग्राम पे reels बनाने में बिज़ी है। उसके अंदर एक तरीके से भूत सवार हो चुका है reels बनाने का। और महेश्वर को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं थी कि उसकी बीवी इंस्टाग्राम पे लोगों के सामने डांस वगैरह करे, लिपसिंग करे या जो भी कंटेंट वो क्रिएट करती हो। तो इसका वो बहुत ही ज़्यादा अपोज करता है और उनके बीच में इसी को लेकर झगड़े भी होते रहते हैं। बीच में लड़ाइयाँ फ्रिक्वेंटली होने लगी और बहुत ज़्यादा होने लगी। रानी को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी कि उसका husband उसे reel बनाने से मना कर रहा है। वो इस चीज़ से इतनी ज़्यादा गुस्सा हो चुकी थी, इतनी ज़्यादा खफा हो चुकी थी कि उसने अपने ही husband का murder प्लान कर लिया था। संडे के दिन वो अपने मायके चली जाती है और वहाँ महेश्वर को बुलाती है और तकरीबन रात के नौ बजे रानी और उसकी दो छोटी बहन, जिसमें से कि एक का नाम था रोज़ी कुमारी और एक का नाम था सोनाली कुमारी, ये तीनों मिलकर रात के नौ बजे महेश्वर का कत्ल कर देते हैं। अब इसमें एक और बंदा शामिल है, मगर उसके बारे में आपको वीडियो में आगे चलकर बताऊंगा। अब महेश्वर की मौत की बात सामने कैसे आती है? दरअसल साढ़े दस बजे के करीब उसी दिन संडे को रुदल, उसका भाई, उसे कॉल करता है और महेश्वर का कॉल कोई और पिकअप करता है और उसे गुमराह करने की कोशिश करता है। अब ये चीज़ रुदल समझ जाता है और ये भी समझ जाता है कि महेश्वर किसी न किसी दिक्कत में तो है। तो वो अपने पिता को वहीं अपने भाभी के मायके फफौद गांव में भेजता है और जब उसका पिता, महेश्वर का पिता वहाँ पहुँचता है तो वो अपने बेटे की डेड बॉडी फाउंड करता है और तुरंत ही पुलिस को बुला लेता है। घर में जो विवाद चल रहा था उसके बारे में तो सबको पता ही था, इसलिए महेश्वर के पिता पुलिस इन्वेस्टिगेशन पुलिस को साफ साफ बता देते हैं कि इनके बीच झगड़े चल रहे थे और ये लोग reels के चक्कर में लड़ रहे थे। एक बंदा कह रहा था कि reels नहीं बनाना है तो दूसरा शख्स उसकी बात मानने को तैयार नहीं था। तो पुलिस वाले तुरंत ही रानी कुमारी को अरेस्ट कर लेते हैं क्योंकि वहाँ पर मेन सस्पेक्ट वहीं थी। उसी की लड़ाई महेश्वर से होती थी और महेश्वर की मौत भी वहीं हुई थी। और रानी के साथ साथ वो लोग कस्टडी में उसकी दोनों छोटी बहन को भी ले लेते हैं जिन्होंने इनकी हेल्प करी थी। अब यहाँ पर एक नया इम्पोस्टर सामने आता है जहाँ पर महेश्वर के पिता ये कहते हैं कि रानी कुमारी का कहीं बाहर अफेयर भी चल रहा था।
जब महेश्वर घर में नहीं रहता था, वो कोलकाता में काम करता था, तब रानी कुमारी किसी से मिलने जाती थी। एक तरीके से कह सकते हैं कि उसका किसी के साथ अफेयर चल रहा था। और महेश्वर के पिता उस लड़के का नाम मोहम्मद सज्जद बताते हैं। महेश्वर के पिता से इन्वेस्टिगेशन करने के बाद पुलिस वाले पांच लोगों पर कंप्लेंट लिखते हैं, जिसमें से कि वो रानी कुमारी को तो अरेस्ट भी कर लेते हैं। अब इस case में मैंने कुछ कुछ चीज़ें कवर नहीं करी, जैसे कि रानी कुमारी के इंस्टाग्राम हैंडल पे साढ़े नौ हज़ार फॉलोअर्स थे और उसने पाँच सौ से भी ज़्यादा reels अपलोड करी थी। और दूसरी बात, महेश्वर राय की मौत कैसे हुई, उसको कैसे मारा गया। रानी कुमारी और उसकी बहन और उसके घर वालों ने मिलकर महेश्वर को फांसी में टांग दिया और रानी कुमारी के काफ़ी घर वाले भी फरार थे। और इस case की जो सबसे मेन बात है वो ये है कि महेश्वर कुमार राय और रानी कुमारी का एक बच्चा भी था जो कि पाँच साल का था। आप समझ सकते हैं कि उस माँ ने अपने बेटे के बारे में भी नहीं सोचा कि आगे की ज़िंदगी वो बिना पिता के कैसे काटेगा। आप समझ सकते हैं कि कोई व्यक्ति कितना पागल हो सकता है कि कुछ चंद फॉलोअर और कुछ वीडियोस के चक्कर में अपने परिवार का ही नाश कर दे, ना अपने बच्चे के बारे में सोचे, ना अपने पति के बारे में सोचे और ना ही अपने आने वाले कल के बारे में सोचे। खैर, इसमें आपका क्या ओपिनियन नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। And that's it for today guys, see you in the next video. Till then stay tuned and don't forget to subscribe and like our channel.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.